यह विदायक इरफान अंसारी जी ही है जिनको कलतक राफिया का योग करना अंग प्रदर्शन लग रहा था टीवी लाइव डिबेट में ये उसका उनका जो है सरयाम उनका विरोध कर रहे थे और आज वो उनको छोटी बहन की उपाधी दे रहे हैं मैं पूछना चाहती हूँ विदायक जी से कि क्या आप अपनी बहन के लिए इस तरीके का अपशब्द इस्तमाल कर सकते हैं सोचने वाली बात है कि अपनी सारी सामाजिक मरियदाई को जो है विदायक जी बूल चुके हैं और ऐसे लोगों को कानूनी आइना दिखाना बेहत जरूरी है ताकि समाज में महिलाई जो है स्वतिन्त रूप से अपने मन मुताबिक वो विकास कर सके काम कर सके और आगे बढ़ सके और समाज और देश का दोनों का नाम जो है वो रोशन कर सके नहीं ऐसी कोई बात नहीं है कि कोई इर्फान अंसारी महिलाओं का अपमान करेंगे इर्फान अंसारी को मनने विधायक को महिलाई भी वोट देती हैं और दुबारा जीत करके आए हैं तो सिर्फ पूरसों के वोट से नहीं जीत करके आए हैं महिलाओं के लिए भी वो जीत करके चुनावाए हैं अब किस अंदर्ब में बीजेपी क्या कहती है उनको तो मुझे मालूम नहीं है कि वो क्या करते हैं लेकिन महिलाओं के साथ किसके क्या प्रसंग है, प्रेम है, महबबत है यह सब दुनिया जानती है, इसमें कोई न किसी से कुछ छुपती है राजनिती की जीवन समाजिक जीवन ऐसा है और ऐसे भी आजकल इतने सारे टेकनोलोजी हैं कि किसी की भी कोई चीजें छुपती नहीं है, कौन क्या कर रहा है इर्फान अंसारी के भी नहीं चुपती हैं और बीजेपी के नेताओं के भी नहीं चुपती हैं लेकिन इस तरह के अनर्गल ब्यान, मुझे नहीं लगता है कि इस तरह के कोई बातें इर्फान अंसारी जी करते हैं लेकिन महिलाओं का अपमान कौन कूछ करेगा कोई और वह भी समाजिक जीवन में राजनितिक जीवन में में रहने वाले भूब तो यह सब करेक्टर बीजेपी के लोगों का है उतर परोदेश के कई विरायकों सांसदो की हम लोगों कई कहानिया देखी हैं कि किस तरह से जो ही वहां महिला का ने जो है अगर एफ आई आर किया तो उसको जान से मरवाने का काम बीजी पी ने किया किसी से छुपी हुई है इसलिए पहले अपने गिर्मान में देखें कि उनके नेताओं का महिलाओं के प्रती क्या आचरन रहा है और कितना वह संजीदा है इस मामले में फिर्फान अंसारी जी बिल्कुल अच्छे हैं और वह महिलाओं की कदर भी करते हैं इजड़ भी करते हैं और उनको पूछते भी जब दूरती है आस जब धकती है सास जब रूरते हैं अपने मुमोरता है जबाना जब अंगलाई लेता है संकल्प फिर बनती है कहानी बनते हैं अनमित निसां देखें मेरे साथ संघर्ष की दास्तां झाल